मध्य प्रदेश के रीवा कलेक्टर ने आदेश पत्र जारी कर सिलपरा स्थित कैनल ब्रिज के नीचे के भाग को मरम्मत कराए जाने के समय वाहनों के आवागमन मार्ग हेतु आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। लेकिन रीवा से होकर गोविंदगढ़, सीधी, बघवार आदि मार्ग में जाने वाले भारी ओवरलोड वाहन बिछिया नदी को पार करने के लिए ग्राम छिरहटा के नब्बे के दशक के बने जर्जर रपटा पुल का उपयोग कर रहे हैं। हर वर्ष बरसात के समय छिरहटा स्थित रपटा पुल के ऊपर से कई दिनों तक नदी का पानी बहता है, जिससे पुल पुराना होने के कारण जीर्णावस्था में है और कई जगह से टूट चुका है। इस पुल का उपयोग ग्राम टीकर से लेकर ग्रामीण क्षेत्र के सभी ग्राम निवासी करते हैं। शहर में स्थित बीएनपी सरस्वती विद्यालय भी जीएस समेत कई क्षेत्रीय स्कूलों के वाहन आते जाते हैं, जिससे कई छात्र छात्राओं के जीवन और भविष्य के ऊपर संकट मंडरा रहा है और कभी भी दुर्घटना घट सकती है। अब कौन सा वाहन नदी में गिर जाए और उसमें बैठे यात्री काल के गले में समा जाए, कह पाना मुश्किल है। रीवा जिले का यह क्षेत्र लगातार कई वर्षों से रीवा प्रशासन की उपेक्षा कर शिकार होता आ रहा है, जिसके चलते न तो सुरक्षित आवागमन की व्यवस्था है, न राजस्व व्यवस्था ठीक है, जिसके चलते अतिक्रमणकारी भूमाफिया यहां अपने पैर पसारे हैं और न ही स्वास्थ्य संबंधी कोई सही व्यवस्था है। देखना यह है कि रीवा प्रशासन कब तक इस क्षेत्र की उपेक्षा करता है।